Good morning students, let's start with topic base of chapter fifth. इसमें हम बेस के बारे में डिस्कस करेंगे। क्या आपको पता है बेस का टेस्ट कैसा होता है? क्या बेस हैं जो ये सोर इन टेस्ट होते हैं? नो। जो बेस हैं ये बिटर इन टेस्ट होते हैं। बी से बेस और बी से ही बिटर। एज वेल एज जो इनका टच है ये सोपी होता है। कहने का मतलब ऐसे सब्सटेंस जो बिटर इन टेस्ट हों और उनका टच सोपी हो वो क्या होते हैं? बेस। नेक्स्ट हमारे पास है कुछ प्रॉपर्टीज़ बेस की, जैसे कि base bitter to taste, soapy to touch, you know. Okay, जो बेस हैं ये वाटर में डिज़ोल्व हो भी जाते हैं और नहीं भी। कहने का मतलब कुछ बेस ऐसे होते हैं जो वाटर सॉल्यूबल होते हैं, कुछ इनसॉल्यूबल होते हैं। जो वाटर सॉल्यूबल बेसेस होते हैं उनको अल्कलीज बोला जाता है, और जितने भी अल्कलीज हैं ये बेस होंगे ही होंगे। बट ये नेसेसरी नहीं है कि जो हमारे पास बेस दिया गया है वो अल्कली ही हो। ठीक है जी। नेक्स्ट जो है लिटमस पेपर रेड कलर का, बेस क्या करते हैं उसको ब्लू में कन्वर्ट कर देते हैं, और जो इनकी पीएच वैल्यू होती है वो क्या है, सेवन से ज़्यादा होती है बेस सोल्यूशन की। नेक्स्ट हमारे पास है कुछ बेस की एग्जांपल्स जिनमें बेस प्रेजेंट होता है। Detergent, drain cleaner, lime water, milk of magnesia, है ना, ये आपकी कुछ बेस की एग्जांपल्स हैं। हाँ जी, कौन सा बेस किस आइटम में प्रेजेंट होता है उसकी कुछ लिस्ट बता रखी है हम लोगों को। जैसे सोप्स और ड्रेन क्लीनर में जो बेस प्रेजेंट होता है उसका नाम है सोडियम हाइड्रोक्साइड। एंट एसिड्स में कौन सा बेस प्रेजेंट होता है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। इसे हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी बोल देते हैं। ठीक है, ओके। इसी तरीके से लाइम वाटर में कौन सा प्रेजेंट होता है बेस? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है जी। विंडो क्लीनर्स हैं उनमें कौन सा बेस प्रेजेंट होता है? अमोनियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास है वीक वर्सेस स्ट्रॉन्ग बेस। कुछ बेस हमारे पास स्ट्रॉन्ग होते हैं, कुछ वीक। जो स्ट्रॉन्ग बेस होते हैं वो बहुत ही क्रोजिव इन नेचर होते हैं, मीन्स उनसी उनकी बर्निंग सेंसेशन होती है। तो जब भी स्ट्रॉन्ग बेस से डील करते हो तो वेरी केयरफुली।
कुछ एग्जांपल्स हैं वीक बेस की, जैसे potassium carbonate, sodium carbonate, ammonia. इसी तरीके के सोडियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये हमारे क्या हैं, स्ट्रॉन्ग बेस हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ गया इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स क्या हैं? इंडिकेटर ऐसे सब्सटेंस हैं जो ये चेक करते हैं कि सोल्यूशन हमारा एसिडिक इन नेचर है या बेसिक इन नेचर है। कहने का मतलब इंडिकेटर्स एसिड में एक कलर शो करते हैं, इसी तरीके से वो बेस में भी कलर शो करते हैं, बट उनका जो कलर होता है एसिड में जो कलर होता है उसके कंपैरिजन डिफरेंट होता है, जिसकी हेल्प से हम ये आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि जो सोल्यूशन है उसकी नेचर क्या है, एसिडिक और बेसिक। ठीक है जी। कॉमनली जो यूज़ किए जाते हैं indicator that are litmus paper, ठीक है जी, टर्मरिक, इस पे हमने एक्टिविटी भी की थी क्लास में, China rose, phenolphthalein. Thank you student.